Hello everyone, welcome to Global Online. This is Ankita Sood. So आज हम Uttarakhand state eligibility test paper 1 के 100% मोस्ट रिपीटेड MCQs को डिस्कस करने वाले हैं। ये वही सवाल हैं जो कि पहले भी एग्जामिनेशन में पूछे गए हैं एंड अपकमिंग एग्जामिनेशन में भी जरूर एज इट इज पूछे जा सकते हैं। इसलिए स्टूडेंट्स हर एक क्वेश्चन के साथ आपको कुछ ट्रिक्स बताई जाएंगी जो कि आपको करेक्ट आंसर्स को आइडेंटिफाई करने में बहुत ही ज्यादा हेल्प करेंगी।
आगे बढ़ने से पहले आपको बता दूं कि इस एग्जाम को क्वालिफाई करने के लिए Paper 1 पर मेजर फोकस रखना बहुत जरूरी है, क्योंकि यही वो सेक्शन है जो कि आपको सिलेक्शन लेने में मदद कर सकता है। सो, इसके लिए कंप्लीट कोर्स हमने लॉन्च किया है जहां पर आपको फुल सिलेबस वीडियो लेक्चर्स हम प्रोवाइड करवाते हैं बहुत ही ज्यादा सिंपल लैंग्वेज में, रियल लाइफ एग्जाम्पल्स के साथ और कुछ ट्रिक्स के साथ। यहाँ पर आपके कॉन्सेप्ट्स क्लैरिटी की हम श्योरिटी देते हैं। साथ ही आपको फुल सिलेबस नोट्स मिल जाएंगे जिसको इजीली मोबाइल फोन में भी डाउनलोड करके आप पढ़ सकते हो। फुल सिलेबस मॉक टेस्ट है जिसमें से as it is 100% questions examination में बहुत बार पूछे गए हैं। तो स्टूडेंट्स ये मॉक टेस्ट आपकी फाइनल प्रिपरेशन में बहुत हेल्प करता है। साथ ही 2000 प्लस MCQ क्वेश्चन बैंक जहां पर आपको previous year questions, repeated and most expected questions की सीरीज मिल जाएगी, वो भी आंसर्स एंड डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन के साथ। सो अगर आप स्टूडेंट्स इसको ज्वाइन करते हो अभी भी तो बहुत इजीली Paper 1 में अच्छा स्कोर कर सकते हो। फ्री वीडियोस के एक्सेस के लिए Global Online ऐप को डाउनलोड कीजिए। स्टोर सेक्शन पर सर्च बार में आपको कोर्स का नाम लिखना है। इसके ओवरव्यू के बाद आप कंटेंट पर क्लिक करोगे, यहाँ पर आपके सामने मेरे लेक्चर्स हैं। अगर आप सिर्फ यहाँ पर इस फोल्डर में मेरे लेक्चर्स, टेस्ट सीरीज और नोट्स को फॉलो करते हो तो भी आपका सिलेक्शन 100% होगा ही। इसके अलावा इंग्लिश मीडियम स्टूडेंट्स के लिए यहाँ पर फ्री डेमो वीडियोस भी हैं एंड यूनिट वाइज फोल्डर्स हैं जहां पर आपको theory lectures, MCQ lectures and test मिल जाएंगे जो कि काफी है आपकी तैयारी के लिए। सो गिवन नंबर्स पर कांटेक्ट करके आप इसकी पूरी इंफॉर्मेशन भी ले सकते हो एंड इसको इजीली ज्वाइन भी कर सकते हो। तो इस क्वेश्चन में पूछा गया है which of the following statements best describe brainstorming method of teaching. So brainstorming teaching का मेथड एक बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग वे होता है जिसमें किसी भी स्टूडेंट के क्रिएटिविटी लेवल को हम चेक करते हैं एंड उसको बढ़ाया जाता है। इसमें बहुत सारे पार्टिसिपेंट्स तो नहीं होते, लेकिन 6 से 10 स्टूडेंट्स एक बार में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। उनको कोई भी एक टॉपिक दे दिया जाता है, रैंडम टॉपिक हो सकता है, जनरल टॉपिक हो सकता है, जिसको लेकर के वो नए आइडियाज को जनरेट करते हैं। सो ऑप्शंस गिवन है production of large number of ideas, के इसमें जितने पार्टिसिपेंट्स होते हैं वो बहुत सारे आइडियाज, बहुत सारे विचार एक दूसरे के साथ शेयर करते हैं। सेकंड है small step presentation with feedback provided, यानी कि इसमें छोटे-छोटे स्टेप्स के साथ-साथ फीडबैक भी दिया जाता है हर स्टेप के बाद।
Content delivery in liquid language, स्पष्ट भाषा में किसी भी चीज को प्रेजेंट किया जाता है। Theme based interaction among the participant की जितने भी, जैसे मैंने आपको बताया पांच छह लोग होते हैं, उनका एक ग्रुप होता है, उनको कोई थीम दे दी जाती है, उसी के ऊपर डिस्कशन होता है। तो ये चीज बिल्कुल भी नहीं है। मैंने आपको अभी क्लियरली बताया था कि जनरल टॉपिक या कोई भी बेसिक टॉपिक स्टूडेंट्स को दिया जाता है जिस पे डिस्कशन होती है। एंड डिस्कशन इसलिए होती है किसी टॉपिक से रिलेटेड बहुत सारे आइडियाज, क्योंकि ब्रेनस्टॉर्मिंग मेथड जनरेट करने में हमें हेल्प करता है। सो करेक्ट आंसर है option number 1। Next question is the channel of Swayam Prabha are uplink from BISAG. Okay, so यहाँ पर कहा है कि स्वयं प्रभा के जितने भी 40 DTH चैनल है लेटेस्ट डेटा के हिसाब से वो बाईसैग के द्वारा अपलिंक किया जाता है, वही इसको हैंडल करते हैं। तो बाईसैग कहाँ पर सिचुएटेड है? औरंगाबाद, हैदराबाद, गांधीनगर या बेंगलोर। तो ये बेसिक स्टेटमेंट है, पहली लाइन होती है स्वयं प्रभा की कि ये बाईसैग गांधीनगर के द्वारा मैनेज और हैंडल किया जाता है। एंड पहले आपने देखा होगा इसमें 32 DTH चैनल्स थे, फिर इसको बढ़ा करके 34 किया गया और 2023 में ये 40 DTH चैनल्स को हैंडल करता है। Next is which of the following statements best describe summative evaluation in evaluation procedures. तो यहाँ पर योगात्मक मूल्यांकन की बात की गई है। अब किसी भी चीज की समरी कब होती है? किसी हम बोलते हैं ना कि पूरा चैप्टर आज मैंने आपको पढ़ा लिया, पूरा टॉपिक एक यूनिट मैंने आपको पढ़ा ली और मैंने बोला समराइज करो। समरी किसी चीज की एंड में होती है। वैसे ही इवैल्यूएशन जो है, समेटिव इवैल्यूएशन, वो हमेशा एंड में ही काम करता है। अब एंड में क्या होता है, आप लोगों का पूरा साल खत्म हो गया, एंड में आपके फाइनल एग्जाम होते हैं, ठीक है। तो ये समेटिव इवैल्यूएशन होता है जो आपके फाइनल एग्जामिनेशन होते हैं। सो ऑप्शंस देखते हैं। The teacher clarifies the doubts of the students in the class itself. तो क्लास में तो नहीं होता, मैंने अभी बताया एंड में होता है। आगे है a teacher awards grades to the students after having transacted the course work, कि कोर्स पूरा होने के बाद स्टूडेंट्स को मार्क्स या ग्रेड्स दिए जाते हैं टीचर के द्वारा। तीसरा ऑप्शन है during interaction with students in classroom teacher provide feedback. तो जिस, जिस भी इवैल्यूएशन में फीडबैक दिया जाता है उसको समेटिव इवैल्यूएशन कहते हैं। ये पूछा है थर्ड ऑप्शन में। The learners motivation is raised by teacher through question answer session during feedback. तो फीडबैक के दौरान टीचर जो है स्टूडेंट्स को मोटिवेट करते हैं, ये समेटिव इवैल्यूएशन कहता है। तो देखो इसमें करेक्ट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर 2, क्योंकि मैंने आपको बताया समेटिव से याद रखो समरी, समरी होती है बिल्कुल लास्ट में, जैसे कि फाइनल एग्जाम बिल्कुल लास्ट में होते हैं। एंड फाइनल एग्जाम से आप लोगों को ग्रेड्स दिए जाते हैं, परसेंटेज या मार्क्स बताए जाते हैं, तो ये होता है समेटिव इवैल्यूएशन। ओके, जो फर्स्ट ऑप्शन है ये है फॉर्मेटिव इवैल्यूएशन का। फॉर्मेटिव इवैल्यूएशन हमेशा कक्षा के दौरान करवाया जाता है।
Next is when the consistency of data collected is measured at different points of time, it is identified as. ये Research Aptitude का क्वेश्चन है। इसमें कहा है कि एक रिसर्च है, हमें उस रिसर्च का एक टेस्ट लेना है। आज मान लीजिए मैंने मॉर्निंग में उसका टेस्ट ले लिया, लेकिन उसकी कंसिस्टेंसी चेक करने के लिए मैंने दो दिन के बाद इवनिंग के टाइम पर उसका टेस्ट फिर ले लिया, सेम टेस्ट दो दिन बाद इवनिंग में कर दिया। फिर दो दिन बाद नाइट में, रात के समय मैंने सेम टेस्ट लिया। हमने क्या किया, किसी भी डेटा की कंसिस्टेंसी को चेक करने के लिए अलग-अलग टाइम में, अलग-अलग दिन में उसको हमने टेस्ट किया। तो इस टेस्ट का नाम होता है inter rater test, retest, split half या फिर इंटरनल रिलायबिलिटी। तो ये होती है टेस्ट रीटेस्ट। आपको पता है एक ही टेस्ट को बार-बार कंडक्ट कराया गया, ठीक है। So test retest split half में होता है, एक टेस्ट को दो हिस्सों में बांटा जाता है और अलग-अलग डोमेन में काम करवाया जाता है। ऑलरेडी इन सब पे डिटेल्ड वीडियो है, अगर आपने नहीं देखी है, ये कॉन्सेप्ट्स क्लियर नहीं है तो मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐड कर दूंगी, उस वीडियो को जरूर देख लीजिए। होमवर्क क्वेश्चन है जिसका आंसर मुझे कमेंट करके बताइएगा, बहुत इजी है। Facts and information get focused in which level of teaching. So teaching के तीन लेवल्स होते हैं, मेमोरी, अंडरस्टैंडिंग एंड रिफ्लेक्टिव। कई बार ऑटोनॉमस को भी ऐड कर दिया जाता है, लेकिन मेजरली तीन आपने याद रखने हैं। तो जब भी हम फैक्ट और किसी भी इंफॉर्मेशन, सूचना या तथ्यों की बात करते हैं तो वो कौन से लेवल पर काम करता है, कमेंट करके आंसर बताइए। Change of behavior in people after they come to know they are participating in a research project to produce results that do not have validity is known as. अब देखो, आप एक रिसर्च करने जा रहे हो और आपको पता है कि इस रिसर्च का जो भी रिजल्ट आएगा उसकी कोई भी वैलिडिटी कंसिडर नहीं की जाएगी, तो वो कौन सा रिसर्च आप लोगों का माना जाता है? तो ये होगा blind effect, evaluation effect, Hawthorne effect या फिर demand effect. So correct answer है आपके पास option number three, that is Hawthorne effect. इसको आप लोग एक और नाम दे सकते हो, ऑब्जर्व बायस। ठीक है, ये एग्जाम में बहुत बार क्वेश्चन आ चुका है, बहुत बार। ठीक है, it refers to the change in behaviour of individual due to being observed और अवेयर ऑफ बीइंग ऑब्जर्व्ड। अगर देखो किसी को लगता है अब मैं कुछ प्रोजेक्ट अपना कर रही हूँ, कुछ काम अपना कर रही हूँ, मुझे पता है कि मेरे सामने मेरे सीनियर्स बैठे हुए हैं, सीनियर टीचर्स बैठे हुए, वो मुझे देख रहे हैं, या मैं पेपर लिख रही हूँ, जो एग्जामिनर है वो मुझे ही देख रहे हैं, तो ऐसे क्या होगा, मैं हड़बड़ा जाऊंगी, आता आता क्वेश्चन भूल जाऊंगी, लिखना रुक जाऊंगी, मेरे बिहेवियर में चेंज हो जाएगा। तो ये होता है Hawthorne effect. Okay, next question is an open classroom environment marked by sharing and caring by teachers and students in their interchanges will be most helpful for which level of teaching? So ये आपका कौन से लेवल ऑफ टीचिंग का करेक्ट आंसर है? रिफ्लेक्टिव लेवल। क्यों? देखो reflective level highest level of teaching होता है।
जहाँ पर टीचर ही सिर्फ बोल रहे होंगे वो होगा मेमोरी लेवल। यहाँ पर कहा है sharing and caring by teachers and students, यानी कि टीचर और स्टूडेंट दोनों बराबर लेवल पर पार्टिसिपेट कर रहे हैं किसी भी Communication में, किसी भी डेटा शेयरिंग में, ठीक है। सो ये है reflective level of teaching. Next is if teaching is viewed as a continuum, which of the following modality involves active give and take between teacher and learners? So active give and take की जब भी हम बात करते हैं, एक्टिवली टीचर पार्टिसिपेट कर रहे हैं, स्टूडेंट्स पार्टिसिपेट कर रहे हैं, तो वो होता है हमेशा इंस्ट्रक्शन में, अनुदेश में, ठीक है। जैसे हम बोलते हैं practice makes a man perfect, तो ट्रेनिंग क्या करती है, किसी की इंटेलेक्चुअल एबिलिटीज को डेवलप करती है, एंड गिव एंड टेक वाला प्रोसेस यहाँ पर हमेशा चल रहा होता है। Next is identify those teaching strategies which are learner centered. So students पर फोकस्ड कौन सी स्ट्रेटेजीज में होता है? Cooperative learning. Next is team teaching, laboratory based project, pair share discussion, lecturing with PowerPoint presentation. बहुत इजी क्वेश्चन है। ओके, सो सबसे पहले कोऑपरेटिव लर्निंग की इसमें कहते हैं कि कोऑपरेट किया जाए, टीचर और स्टूडेंट्स दोनों को कोऑपरेट करना चाहिए एक दूसरे के साथ, तो ये लर्नर सेंटर्ड होता है, ठीक है। उसके बाद आता है टीम टीचिंग, नहीं, इसमें बहुत सारे टीचर्स एक बड़ी क्लास में आते हैं और एक साथ सब पढ़ाते हैं। लेबोरेटरी बेस्ड प्रोजेक्ट, लैब वगैरह में जो होते हैं उसमें क्या होता है, तीन तीन चार चार बच्चों का ग्रुप्स बनाया जाता है, वो खुद प्रोजेक्ट को पर काम करते हैं। पेयर शेयर डिस्कशन, ग्रुप्स बनाए जाते हैं और उनको कहा जाता है कि जैसे एक टास्क दे दिया इस ग्रुप को, एक टास्क दे दिया इस ग्रुप को, और लास्ट में बोला जाता है सब इंडिविजुअली काम करो या छोटे छोटे ग्रुप्स में काम करो और आपस में सारा डेटा शेयर कर दो। लेक्चरिंग जो है वो टीचर सेंटर्ड होता है, सो करेक्ट आंसर है A C and D, that is option number 3। Next is in which of the following, देखो स्टूडेंट्स अगर आप लोगों को इस ये वाली पीपीटी चाहिए तो बस मुझे कमेंट करके बता दीजिए, मैं आपके साथ लिंक शेयर कर दूँगी। In which of the following sampling methods employed in research and the units comprising the samples are given equal and independent chance? So कहाँ पर सैंपल में, सैंपलिंग में इक्वल और इंडिपेंडेंट चांस दिया जाता है हर एक पर्सन को। अब देखो इक्वल और इंडिपेंडेंट चांस की बात यहाँ पर की गई है, यानी कि ये नॉन प्रोबेबिलिटी सैंपलिंग टेक्निक की बात हो रही है, ठीक है। एंड यहाँ पर कहा है sampling method employed in research and unit, units में डिवाइड किया जाता है। हजार लोग हैं, हजार लोगों को छोटे-छोटे मॉड्यूल्स में डिवाइड कर दिया जाएगा। मैंने आपको ऑलरेडी बताया है सैम्पलिंग में ये जो छोटे-छोटे हिस्से होते हैं इनको मॉड्यूल्स नहीं, इनको क्लस्टर बोलते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर भी होगा क्लस्टर सैम्पलिंग। स्मॉल यूनिट्स का है ना, तो डायरेक्टली क्लस्टर्स आपको पता लगना चाहिए। तो ये ऐसे कुछ कीवर्ड्स और ट्रिक्स होते हैं जहाँ से आपको कॉन्सेप्ट चाहे नहीं भी क्लियर हो फिर भी आप आंसर ढूंढ सकते हो।
Next is in a classroom every teacher has to perform the gatekeeper function. हर एक टीचर को गेट कीपिंग करनी चाहिए, यानी कि हर बच्चे पर बराबर नजर रखनी चाहिए और एक्टिव भी रहना चाहिए। स्टेटमेंट टू है every teacher in an higher educational institution should act as moral custodian of student both inside and outside it. Higher educational institution में जो टीचर होते हैं उनको स्टूडेंट पर अंदर बाहर हर तरफ से, चाहे कॉलेज स्कूल के अंदर है बाहर है, नजर रखनी ही चाहिए। तो दोनों स्टेटमेंट्स बिल्कुल करेक्ट है। In communication denotation is the level of what? So denotation एक बैरियर होता है Communication का, जो कि किसी भी टर्म का कॉमन मीनिंग या फिर लिटरल मीनिंग हमें बताता है। सो ऑप्शंस में दिया गया है बिलीफ, कॉन्ट्रास्ट, डिस्क्रिप्शन और डिसेंट। अब देखो मैंने बताया कॉमन मीनिंग, तो असहमति होगी नहीं, कॉमन मीनिंग में विश्वास भी नहीं होगा, कॉन्ट्रास्ट मतलब उसका उल्टा जो भी गलत है। सो इसलिए करेक्ट आंसर है डिस्क्रिप्शन। ठीक है, डिनोटेशन किसी पर्टिकुलर वर्ड का डिटेल हमें बताता है। जैसे अगर मैं आप लोगों को एप्पल बोल दूं और ये भी बता दूं कि ये एक फ्रूट है, तो मैंने क्या किया, इसका एक डिस्क्रिप्शन, एक डिनोटेटिव मीनिंग आप लोगों को बता दिया। सिमिलरली हमारे पास कॉनोटेशन एक टर्म होती है जो कि किसी चीज का कल्चरल मीनिंग बताने में हमें हेल्प करती है। Next question is, according to some experts like Marshall McLuhan, the following are considered as hot media. So hot media क्या होता है? देखो, एक ऐसा मीडिया होता है जिसमें बहुत सारी इंफॉर्मेशन बहुत कम लोगों के बीच में शेयर की जाती है, लेकिन क्या होता है, लोग बहुत कम है लेकिन इंफॉर्मेशन बहुत ज्यादा दी जाती है। ठीक है, इसमें एक कीवर्ड है जो कि ये है कि ये हमारी सिर्फ सिक्स सेंस में से सिर्फ वन सेंस को ही एक समय पे इस्तेमाल करता है। जो चीज जिस पर्टिकुलर टाइम पे होनी है उसी पर्टिकुलर टाइम में इसको फॉलो किया जाना चाहिए। ये होती है हॉट मीडिया की डेफिनेशन। सो, uh, पहला एग्जाम्पल है टेलीफोन। सो, देखो टेलीफोन क्या है, ये कूल मीडिया है। Okay, second we have television, television भी कूल मीडिया है। Then we have radio, radio हमारे पास हॉट मीडिया होता है, अ, जिसमें एक जगह पर कम लोग ज्यादा लोगों को बहुत ज्यादा इंफॉर्मेशन दे देती हैं। देन वी हैव सिनेमा या मूवीज, ये भी हॉट मीडिया है। देन वी हैव प्रिंट, ये भी एक हॉट मीडिया होता है। सो सी डी एंड ई आप देख सकते हो, करेक्ट आंसर होगा option number three. Next is the science of studying the feedback system in humans, animals and machines is described as. Feedback system बहुत इंपॉर्टेंट है Communication में। अब हम एनिमल से भी फीडबैक लेते हैं, है ना, समझते हैं क्योंकि वो हमारी लैंग्वेज को, तो इस सिस्टम को क्या कहा जाता है? इसको कहा जाता है feedback science, no. Experience study बिल्कुल भी नहीं, मैसेज ह्यूरिनेटिक्स बिल्कुल भी नहीं, एंड साइबरनेटिक्स। तो ये बिल्कुल सही ऑप्शन है, साइबरनेटिक्स ही टर्म है जिसकी एज इट इज डेफिनेशन दी गई है। Symbols provide meaning when used in, अब देखो आप सिंबल्स के साथ बात कर रहे हो, अब सामने वाला उन सिंबल्स को कब समझेगा, ये इसमें पूछा गया है। कॉन्ट्रास्टिंग स्टाइल, जब आप कुछ, किसी उल्टे तरीके से वो प्रेजेंट करोगे, रैंडम ऑर्डर में प्रेजेंट करोगे, नॉन स्पेसिफिक कॉन्टेक्स्ट या फिर स्पेसिफिक कल्चरल कॉन्टेक्स्ट। सो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या होगा? <clears throat> एक अगर सांस्कृतिक संदर्भ में आप बता रहे हो, जैसे अगर हिंदी में आप कुछ चीज बता रहे हो, सामने वाले को हिंदी आती है तो ही वो आपके सिंबल्स को समझ पाएगा, इसीलिए इसको कहा जाता है specific cultural context. Next is the hot medium is characterized by what? देखो अभी मैंने ये डिटेल में आपको बताया, नॉन मैकेनिकल कंपोनेंट नहीं, लो ऑडियंस होती है हॉट मीडिया में, बिल्कुल लो ऑडियंस होती है। It envelopes only one sense, एक ही सेंस को यूज किया जाता है। बहुत ज्यादा इंफॉर्मेशन सप्लाई होती है, बहुत ज्यादा इंफॉर्मेशन शेयरिंग होती है, बिल्कुल सही। हाई ऑडियंस अगर हो तो ये होता है cool media. So correct answer क्या है? B, C and D. B, C and D, that means option number B is the correct answer. Hot and cool media में इसके अलावा कुछ नहीं आएगा। दो क्वेश्चन से आपके सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो गए। Next question is people perceive the communicated messages according to their. अब एक पर्सन को आपने कोई मैसेज दिया, दूसरा पर्सन उसको समझ रहे हैं, कैसे समझेंगे? ऑफिशियल स्टेटस से बिल्कुल भी नहीं। कल्चरल वैल्यू, सांस्कृतिक मूल्य बहुत इंपॉर्टेंट है Communication में, या फिर वो अपनी तरफ से इमेजिन करके उस बात को समझ लेंगे, या फिर सिमेंटिक गैप्स, गैप्स जहां पर है वहां पे Communication कभी नहीं हो सकता। और कल्चरल वैल्यूज एक Communication को और भी ज्यादा बेहतर बनाने में मदद करती हैं। The doctrine of individualism, Uh, the political concept of communication is identified as what? So इसको क्या माना जाता है? Formula, economic indicator, institutional background या फिर ideology. Correct, uh, correct answer we have is ideology, यानी कि विचारधारा। Okay, यहाँ पर कीवर्ड यही है कि जब भी हम इंडोक्ट्रिनेशन की बात करते हैं, खास तौर पर पॉलिटिकल कॉन्सेप्ट में, तो गो फॉर आइडियोलॉजी हमेशा। Next is which of the following is excluded from the list of communication barrier? Communication barriers, communication में बाधाएं होती, फिजिकल बैरियर भी होता है, सिमेंटिक भी होता है जो कि शब्दार्थ जिसको बोलते हैं, फिलोसॉफिकल या फिर साइकोलॉजिकल। देखो मनोवैज्ञानिक किसी का लेवल ही उतना नहीं है, छोटे बच्चे को UGC NET पढ़ाओगे तो वो समझेंगे कभी भी नहीं। तो करेक्ट आंसर है philosophical barrier is the correct answer. Okay, next is which of the following are forms of traditional media of communication? So संचार का पारंपरिक माध्यम कौन सा है? इट इज स्ट्रीट डेमोन्स्ट्रेशन नहीं, यक्षगान, यक्षगान एक आर्ट होता है जिसमें शब्द, सिंबल्स, म्यूजिक ये सब चीजें आती हैं, बिल्कुल सही होगा ये। कठपुतली, क्या कठपुतली से ट्रेडिशनल तरीके में लोगों को चीजें बताई जाती थी? हरी कथा या फिर फिल्मी डांसेस, तो फिल्मी डांसेस तो बिल्कुल नहीं है। करेक्ट आंसर होगा B, C and D, that is option number two. सबकी मीनिंग आपको पता है। इमेजिन करो पुराने जमाने में Communication ऐसे दिया जाता था, लोगों को कोई नई चीज ऐसे बताई जाती थी।
People who have who help in the transmission of messages, for example reporters और copy editors is known as. अब देखो रिपोर्टर्स क्या करते हैं, एक्चुअल मार्केट से न्यूज उठाते हैं और ऑडियंस तक पहुंचाते हैं। <clears throat> तो वो क्या है, कैरियर है? नहीं है। ट्रांसपोर्टर्स हैं? बिल्कुल भी नहीं। मीडिएटर्स या फिर relay people, rely people. Mediators वो होते हैं एक पर्सन जो बात यहाँ से वहां एक छोटे लेवल पर पहुंचाता है, लेकिन यहाँ पर बड़े लेवल पर बात की गई है तो रिलाय पीपल होगा जिन पर हम निर्भर करते हैं। So correct answer is 4। Which of the following mass media is considered less expensive and more effective than others for educational communication of non-literates? So देखो यहाँ पर मास मीडिया यानी कि बहुत बड़ा लेवल पर बहुत बड़ी ऑडियंस को किसी एक पर्सन ने इंफॉर्मेशन देनी है, जैसे रेडियो, भाषण, ये सब होता है। इसमें बोले कि कम एक्सपेंसिव है और जो लोग पढ़ लिख नहीं सकते उन लोगों के लिए जरूरी है। तो टेलीविजन होगा, लेकिन लेस एक्सपेंसिव है, टेलीविजन तो महंगा होता है, इसको गलत है ये। रेडियो, न्यूज़पेपर, फिल्म्स, फिल्म्स भी महंगी ही होती हैं एक तरीके से। सबसे सस्ता यहाँ पर लोग बोलेंगे लेस एक्सपेंसिव है तो न्यूज़पेपर मान लेते, लेकिन यहाँ पर बोले नॉन लिटरेट्स, जो पढ़े लिखे नहीं है, तो इसका मतलब है कि वो पढ़ नहीं सकते, सुन तो सकते हैं। That is correct answer is option number 2, radio. ऐसे आप लोग क्वेश्चंस के आंसर ढूंढिए, बहुत ईजी है। What are the relevant strategies of effective communication in a classroom? Understanding cultural background of students, true. Clarity of speech, आप जो बोल रहे हैं उसकी समझ होनी चाहिए, आपके शब्दों में क्लैरिटी होनी चाहिए। Focused listening on both sides, teacher भी अगर अच्छे से बोले और सुने और स्टूडेंट्स भी, तो ही एक अच्छा क्लासरूम Communication हो सकता है। इन्वेंटिंग कल्चरल लेवल्स बिल्कुल गलत, और डिस्डेन ऑफ कलेक्टिंग एफर्ट्स ये भी बिल्कुल गलत है। तो option A B C is the correct answer. बहुत इजी क्वेश्चंस हैं, बार बार रिपीट होते हैं। नेक्स्ट इज स्टेटमेंट 1 है, language and other symbolic means of mass communication are social products. Okay, so इसमें कहा है कि मास Communication जैसे भाषण होता है, एक पर्सन बोलते हैं और बहुत सारे सुनते हैं। उन्होंने कहा है कि लैंग्वेज और जो सिंबल मीनिंग होते हैं वो सोशल प्रोडक्ट्स होते हैं, बिल्कुल सही है। स्टेटमेंट 2 बोलती है communication media always make their audience feel comfortable, हमेशा ये कंफर्टेबल फील नहीं करती। ओके, कई बार स्टूडेंट्स या सामने वाले जो लिसनर होते हैं वो अनकंफर्टेबल भी होते हैं मीडिया के through. First is true, second is false, correct answer is 3। Next है persuasive communication does not blur the difference between truth and falsehood. So देखो ये एज इट इज स्टेटमेंट दी गई है जो कि बिल्कुल गलत है। Mass mediated communication never reflects truth. Mass media इसमें बोला है कि कभी भी सच्चाई नहीं बताते, कभी तो बताते ही हैं, बीच में झूठ भी हो जाता है, इसलिए दोनों स्टेटमेंट्स गलत हैं।
Next is in mass communication print is considered as what? So print media को क्या माना जाता है? अब आप बोलोगे कि मैम यहाँ पर ना हॉट मीडिया का ऑप्शन है ना कूल मीडिया का ऑप्शन है, तो क्या होगा? फोक मीडियम नहीं। इलेक्ट्रॉनिक मीडियम, इलेक्ट्रॉनिक मीडियम होता है जैसे ये पीडीएफ फाइल मैं आपको दूंगी, या आप यहाँ पर डिजिटली मेरी सेशन को देख रहे हो, that is called electronic medium, तो ये भी नहीं है प्रिंट। उसके बाद है ऑर्डिनरी मीडियम, ऑर्डिनरी मीडियम भी नहीं होता, साधारण मीडियम नहीं होता, ये मैकेनिकल मीडियम होता है कि मशीन हमें हेल्प करती है Communication में, जैसे कि न्यूज़पेपर इसका एक बेस्ट एग्जाम्पल है। Okay, so correct answer is option number 3। So आगे बढ़ने से पहले आपको पूरा Syllabus पता होना चाहिए। सो Research Aptitude यानी कि शोध अभिवृत्ति का ये पूरा Syllabus है एंड हमारा आज के सेशन में हम शोध पद्धति के जितने भी टाइप्स हैं उनको डिटेल में पढ़ेंगे। इसी के साथ सबसे पहला क्वेश्चन हमारा है quantitative research is also called, यानी कि मात्रात्मक अनुसंधान को भी क्या कहा जाता है। अब देखो, जब भी हम लोग क्वांटिटी की बात करते हैं इसका मतलब है हम यहाँ पर नंबर्स की बात कर रहे हैं। अगर ये चीज आप समझ गए तो आपके लिए क्वेश्चन बहुत आसान हो जाएगा। ओके, सो ऑप्शंस हैं एंथ्रोग्राफिक अप्रोच यानी कि नृवंश विज्ञान दृष्टिकोण, अनस्ट्रक्चर्ड अप्रोच असंरचित दृष्टिकोण, डिस्क्रिप्टिव अप्रोच वर्णनात्मक दृष्टिकोण और स्ट्रक्चर्ड अप्रोच यानी कि संरचित दृष्टिकोण। सो, यहाँ पर देखो क्वांटिटेटिव मैंने आपको बताया कि नंबर्स के साथ काम किया जाता है, किसी की भी क्वांटिटी। अब जैसे मेरे पास मान लीजिए कि 5 बॉटल्स है, तो इसका मतलब ये क्या है कि हम क्वांटिटी की बात कर रहे हैं, इसकी क्वांटिटी 5 है। Okay, so quantitative research basically एक स्ट्रक्चर्ड अप्रोच होता है, संरचित दृष्टिकोण होता है। इसको याद रखने का एक ट्रिक मैं बताती हूँ। देखो, जो भी नंबर्स हम यूज करते हैं, कभी भी आप कुछ पढ़ रहे हो, आप नंबर्स लिख रहे हो, तो हमेशा आपको पता होता है ना कि 1 2 3 4 5 एक सीक्वेंस में ही रहता है, एक प्रॉपर इसका स्ट्रक्चर ही होता है जो हमने बचपन से पढ़ा है। कभी आपने नंबर्स ऐसे लिखे हैं 1 10 2 4 5 6 ऐसे पढ़े हैं? कभी भी नहीं पढ़े होंगे। सो, जब भी हम नंबर्स की बात करते हैं, जब भी हम क्वांटिटेटिव रिसर्च की बात करते हैं, तो directly go for structured approach. Okay, and इसके अलावा हमारे पास एक और मेथड होता है क्वालिटेटिव। क्वालिटेटिव क्या करता है? क्वालिटी बताता है किसी चीज की, और क्वालिटेटिव हमेशा अनस्ट्रक्चर्ड अप्रोच होता है। तो ये क्वेश्चन एग्जाम में ऑलरेडी पूछा जा चुका है एंड क्वालिटेटिव का अगले एग्जाम में पूछा जा सकता है। ओके, अब कभी भी अब कभी भी अगर हम लोगों से मैथमेटिकल मॉडल या मैथ से रिलेटेड परिकल्पना की बात की जा रही होगी क्वेश्चन में, तो आपने बिना सोचे समझे क्वांटिटेटिव पे क्लिक कर देना है, क्योंकि क्वांटिटेटिव का मतलब होता है हमेशा नंबर्स के साथ जुड़ा हुआ। Okay, next question is The research stream of immediate application is conceptual research, action research, fundamental research या एम्पेरिकल रिसर्च। यानी कि जो तत्काल आवेदन की अनुसंधान धारा होती है वो किस पे डिपेंड करती है, वो किसके ऊपर आधारित होती है। देखो ये हमने बेसिक क्वेश्चंस वाले या बेसिक थ्योरी वाले सेशंस में भी पढ़ा था। एक ऐसा रिसर्च इसमें पूछा गया है, एक ऐसा रिसर्च इसमें पूछा गया है जिसको हम अगर एकदम से प्रॉब्लम हो रही है, हमें कहीं पर हम फंस चुके हैं, तो इमीडिएटली उसको इस्तेमाल किया जा सकता है, इमीडिएटली उसको यूज किया जा सकता है। ओके, तो ऐसा कौन सा रिसर्च है? ऐसा रिसर्च होता है सिर्फ और सिर्फ एक्शन रिसर्च। अब देखो कई बार ऐसा होता है ना कि कोई प्रॉब्लम में फंस जाते हैं तो हमें उस वक्त जरूरी नहीं, जरूरत नहीं होती, उतना समय नहीं होता कि हम सोचें, किसी को कॉल करें। हमें क्या करना होता है, एकदम से कुछ एक्शन लेना होता है, चाहे फिर वो एक्शन हमें एंड तक पहुंचाए या किसी नुकसान में पहुंचाए, वो उसके रिजल्ट की अलग बात रहती है। लेकिन कभी भी तत्काल अगर हमें, अ, कुछ करना हो तो हमेशा हमें हेल्प करता है एक्शन रिसर्च। ठीक है, एक्शन रिसर्च क्या होता है? साइक्लिक होता है नेचर में, यानी एक सर्कल के फॉर्मेट में ये काम करता है। एंड एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है कि एक्शन रिसर्च के कितने स्टेप्स होते हैं। सो इसके चार स्टेप्स होते हैं। कौन-कौन से? Plan, act, observe and reflect. तो ये जो चार फेजेस हैं ये इस तरीके से घूमते हैं, प्लान, एक्ट, ऑब्जर्व, रिफ्लेक्ट, फिर से plan, act, observe, reflect. So इस तरीके से एक्शन रिसर्च हमेशा यूज होता है। ओके, आई होप ये क्वेश्चन भी आप समझ गए हो। स्टूडेंट्स, अगर आपको ये सेशन पसंद आ रहे हैं आप मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा, एंड, uh, आप चाहते हो कि कंटिन्यू करूँ इस सीरीज को तो भी आप मुझे जरूर कह सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, In which of the following research paradigms the focus of concern is on interpreting reality in terms of participants' perspective? यानी कि निम्नलिखित में से किस शोध प्रतिमान में चिंता का विषय प्रतिभागियों के परिप्रेक्ष्य के संदर्भ में वास्तविकता की व्याख्या करना है। तो कौन सी वो रिसर्च ऐसी है जो कि वास्तविकता की व्याख्या करने के लिए सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण माना जाता है? ओके, सो आंसर पे जाने से पहले आप सभी स्टूडेंट्स को मैं एक इंपॉर्टेंट पॉइंट बता देना चाहती हूँ। देखो इस क्वेश्चन में कुछ कीवर्ड्स हैं। जब ये लिखा है इंटरप्रेटिंग रियलिटी, यानी कि वास्तविकता की व्याख्या करने की जब भी हम बात करते हैं तो हमेशा एथनोग्राफिक रिसर्च ही सही आंसर होता है, नृवंश विज्ञान अनुसंधान ही सही रिसर्च होता है। ओके, अब देखो यहाँ पर एथनोग्राफिक रिसर्च क्या होता है, एक बहुत इंपॉर्टेंट मेथड होता है, बहुत इंपॉर्टेंट अप्रोच होता है रिसर्च का, जिसको कि बेसिकली कहाँ पर यूज किया जाता है, इसको क्वालिटेटिव रिसर्च में यूज किया जाता है। अब दो चीजें हमने पढ़ी थी फर्स्ट क्वेश्चन में, क्वालिटेटिव और क्वांटिटेटिव मेथड्स। अगर आप ये दो मेथड्स को अच्छे से समझ जाते हो और इसके अंदर कि क्वालिटेटिव के अंदर कौन-कौन से मेथड्स आते हैं, क्वांटिटेटिव के अंदर कौन-कौन से मेथड्स आते हैं, ये मैं आपको ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ। अगर ये चीजें आप अच्छे से समझ जाते हो तो आपको क्वेश्चंस को सॉल्व करना बहुत आसान हो जाएगा। सो, अगर आप ये समझ चुके हो कि इंटरप्रेटिंग रियलिटी यानी कि वास्तविकता की व्याख्या करने की बात की गई है, तो एंथ्रोपोजेनिक रिसर्च होगा, जो कि डायरेक्टली एक क्वालिटेटिव रिसर्च का ही मेथड है। ये रिसर्च को बहुत ज्यादा डीप में, बहुत ज्यादा गहराई से करने में विश्वास रखता है। इसमें जो भी नेचुरल एनवायरनमेंट है उसको बहुत अच्छे से ऑब्जर्व किया जाता है, फिर इसके रिजल्ट्स पर ध्यान दिया जाता है। ओके, अगला क्वेश्चन है, A college teacher does research with a view to depict the reality situations relating to home condition of students and hostels provided for. Okay, so बहुत आसान क्वेश्चन है, इसको अच्छे से देखिए। So which of the following research format will be helpful to do so? Okay, so देखो बिल्कुल एक रियल लाइफ की सिचुएशन यहाँ पर दी गई है जिसमें कॉलेज टीचर को रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई है एक रिसर्च करने की। अब उनको रिसर्च क्या करना है, उनको रियलिटी सिचुएशंस देखनी है, वास्तविक स्थितियों को चेक करना है किसी स्टूडेंट के होम की कंडीशन को लेकर के एंड जो उनको हॉस्टल प्रोवाइड करवाया गया है उसकी कंडीशंस को देख करके रिसर्च करनी है। तो ऐसे केस में जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट रिसर्च होता है वो होता है पार्टिसिपेशन ऑब्जर्वेशन बेस्ड रिसर्च, यानी कि प्रतिभागी अवलोकन अवधारित अनुसंधान। एक जो उसमें पार्टिसिपेट कर रहा है यानी कि जो स्टूडेंट है, कोई एक ऐसा स्टूडेंट जिसको हम एग्जाम्पल के रूप में ले रहे हैं, उस स्टूडेंट को अच्छे से ऑब्जर्व करेंगे, फिर उनकी कंडीशन को हम समझने की कोशिश करेंगे ऐसे केस में। सो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर थ्री। अगला क्वेश्चन है असर्शन रीजन बेस्ड। असर्शन प्रकार के क्वेश्चंस में आपको क्या करना होता है, in order to bridge the gap between theory and practice both fundamental and applied applied research formats have to be promoted. Okay, so इसमें देखो ये कहा गया है कि अगर हमें थियोरी, किसी चीज की थियोरी भी पढ़ाई जाती है, आपको प्रैक्टिकल भी करवाया जाता है, दोनों चीजों के बीच में अगर हमें गैप जो है वो उसको चेक करना है, फंडामेंटल और अप्लाइड रिसर्च दोनों के फॉर्मेट में इसको प्रमोट किया जा रहा है, ऐसा इधर कहा गया है। इसका कारण ये कहा गया है कि फंडामेंटल रिसर्च हमेशा थियोरी के ऊपर फोकस करता है and applied research directly practical चीजों पर फोकस करता है। तो डायरेक्ट मैंने क्वेश्चन आपको समझा दिया, करेक्ट आंसर है कि रिसर्च इस क्वेश्चन में असर्शन और रीजन दोनों सत्य हैं एंड इसका एक्सप्लेनेशन भी बिल्कुल सही है।
अगला क्वेश्चन है, university department plans to undertake a study wherein attitude, value and biases of teachers and students are to be probed with an eye on disclosing their pattern of adjustment. ठीक है, सो यूनिवर्सिटी का एक डिपार्टमेंट है जो कि प्लान कर रहे हैं कि हमें एक रिसर्च करनी है जिसमें हम स्टूडेंट्स के और टीचर्स के आ, किसी चीज को लेकर के क्या दृष्टिकोण है, क्या वैल्यू देते हैं वो किसी चीज को, उन सब चीजों को ध्यान में रखते हुए वो कैसे एडजस्ट करते हैं लेवल पर, इस तरह की रिसर्च के लिए कौन सा मेथड बेस्ट रहेगा। सो करेक्ट आंसर है हमारे पास case study method and ethnographic method. यहाँ पर स्टूडेंट्स एक होमवर्क क्वेश्चन मैं आपको ये दे रही हूँ, इसका आंसर मेरे प्रीवियस वीडियोस में मिल जाएगा या फिर गूगल पे सर्च कीजिए क्योंकि जरूर एग्जाम में क्वेश्चन आता है। तो एथनोकोजेनिक तो हम बहुत बार डिस्कस कर चुके हैं कि आपका क्वांटिटेटिव होता है, ठीक है। अब बताइए कि केस स्टडी मेथड क्वालिटेटिव है या क्वांटिटेटिव है, कमेंट करके आंसर बताइएगा, आप सही हो या गलत हो वो मैं आपको रिप्लाई कर दूंगी। अगला क्वेश्चन है, below are given two sets, जिसमें एक तरफ रिसर्च मेथड्स है, दूसरी तरफ डेटा कलेक्शन के टूल्स दिए गए हैं। Experimental method, ex post, descriptive and historical method. Historical मतलब हिस्ट्री, जो चीजें ऑलरेडी हो चुकी हैं। अब हिस्ट्री, हिस्ट्री की बुक पढ़ते हो उसके लिए किसी को कोई रिसर्च करने की जरूरत होती है? हर एक आम आदमी को नहीं होती। उसमें ऑलरेडी हमारे पास सोर्सेज होते हैं, हमारे पास ऑलरेडी डेटा होता है प्राइमरी और सेकेंडरी। सो डी को हम फर्स्ट के साथ मैच करेंगे, इस अकॉर्डिंग हमारा option number C and option A गलत हो गया है। इसके बाद देखो एक्सपेरिमेंट जब भी किए जाते हैं तो एक टेस्ट होता है। आप लोगों ने लैब में एक्सपेरिमेंट किए हैं तो आप कुछ ना कुछ चीजें उसमें टेस्ट कर रहे होते हो। सो फर्स्ट को हम थर्ड से मैच कर देंगे, फर्स्ट को थर्ड से मैच कर देंगे, डी को फर्स्ट से मैच कर देंगे। एक्स पोस्ट फैक्टो होता है कि कोई इंसिडेंट अगर एक बार हो गया है और उस इंसिडेंट के बाद फिर हम, हमें पता चल रहा है और उसके बाद फिर हम उसके लिए रिसर्च कर रहे हैं, तो वो होता है typical characteristic test. And descriptive, किसी चीज को डिस्क्राइब कब किया जाता है, डिस्क्रिप्टिव सर्वे मेथड होता है क्वेश्चनर। सो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी। ये जितने भी मेथड्स हैं इनकी थ्योरी मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुकी हूँ, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप देख सकते हो। The study of why does stressful living result in heart attack, इसमें कहा है कि तनावपूर्ण जीवन जो लोग जीते हैं उनको हार्ट अटैक, दिल का दौरा आने के ज्यादा चांसेस होते हैं। ये कौन सी रिसर्च ने कहा है? ये एक्सप्लेनेटरी रिसर्च ने कहा है, व्याख्या की है, यानी कि बहुत से लोगों को हार्ट अटैक आ रहे थे मान लीजिए, तो फिर उसके बाद उन्होंने रिसर्च किया कि कौन सी एज के लोगों को अभी बहुत हार्ट अटैक आ रहा है, फिर उन सभी लोगों की जो डेली रूटीन है उस पर रिसर्च किया गया, उनका क्या शेड्यूल रहता था, क्या उनके ईटिंग हैबिट्स रहते थे, कैसे वो खाते पीते थे, वो सब चीज़ों पे रिसर्च की गई और फिर उसको एक्सप्लेन किया गया कि ये कारण है अगर वो तनावपूर्ण जीवन जी रहे थे जिसके कारण उनको हार्ट अटैक हुआ था।
A researcher attempts to evaluate the effect of method of feeding on anxiety proneness of children. इसमें कहा है एक शोधकर्ता बच्चों की चिंता प्रवणता पर भोजन की विधि के प्रभाव का मूल्यांकन करने का प्रयास करता है। इसमें कौन सा मेथड सबसे अच्छा है? तो इसमें एक्स पोस्ट फैक्टो मेथड है। अब देखो मैंने क्या बताया कि कोई इंसिडेंट हो चुका है, कुछ प्रॉब्लम में हम फंस चुके हैं, उसके बाद हम उस पर रिसर्च कर रहे हैं। सो, इसमें क्या हुआ इस केस में, एक बच्चा ऑलरेडी एंजाइटी हो चुकी है उनको, वो परेशान, बहुत कंफ्यूज और ऐसे मेंटली डिस्टर्ब रहने लग गया है, वो ऑलरेडी उस कंडीशन में जा चुका है। उसके बाद हम उस चीज पे रिसर्च कर रहे हैं कि ये हुआ क्यों था, तो वो होगा ex post facto method. Okay, so इस तरीके से चीजें आपको याद रखना आसान हो जाती हैं। एंड आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है, एक तरफ इंटरव्यू के टाइप्स दिए हैं जो कि रिसर्च में मदद करते हैं और दूसरी तरफ उसके मीनिंग दिए गए हैं। स्ट्रक्चर्ड, अनस्ट्रक्चर्ड, यहाँ पर आएगा आंसर्ड, ठीक है, इसको यहाँ पर लिखना है। फोकस्ड और क्लिनिकल इंटरव्यूज। सो इधर डायरेक्टली देख लेते हैं। स्ट्रक्चर्ड इंटरव्यू होते हैं प्री डिटरमाइंड, एक क्वेश्चंस होते हैं जो कि पहले से डिटरमाइन किए गए होते हैं, वो एक स्ट्रक्चर्ड इंटरव्यू होता है। अनस्ट्रक्चर्ड होता है जो कभी भी ले लिया जाता है, वो बहुत फ्लेक्सिबल होता है। फोकस्ड इंटरव्यू होते हैं, किसी पर्टिकुलर क्वेश्चन पे या पैटर्न पे उसमें ध्यान दिया जाता है। एंड क्लिनिकल इंटरव्यूज होते हैं जिसमें किसी एक पर्सन की व्यक्तिगत जीवन का अनुभव उनसे पूछा जाता है। ओके, सो आज हमने मेथड्स ऑफ टीचिंग के 10 क्वेश्चंस के साथ लगभग हर एक प्रकार को डिस्कस कर दिया है। आई होप आपको ये सेशन पसंद आया है। अगला टॉपिक क्या चाहते हो या कोई भी डाउट अगर आपको यहाँ पर रह गया है, कुछ भी डाउट, कोई भी क्वेरी माइंड में आपके चल रही है, बेझिझक मुझे कमेंट करके बता दीजिए। स्टेप्स ऑफ रिसर्च का ये क्वेश्चन है, इसमें पूछा गया है कि जो भी चरण होते हैं अनुसंधान के, शोध के जो चरण होते हैं उसको सही क्रम में लिखिए। आइडेंटिफिकेशन ऑफ रिसर्च प्रॉब्लम यानी कि शोध समस्या की पहचान, लिसनिंग ऑफ रिसर्च ऑब्जेक्टिव्स अनुसंधान उद्देश्यों की सूची, कलेक्शन ऑफ डेटा डेटा का संग्रह, मेथडोलॉजी कार्यप्रणाली, डेटा एनालिसिस डेटा विश्लेषण और रिजल्ट एंड डिस्कशन यानी कि परिणाम और चर्चा। अब इस क्वेश्चन को हम डिटेल में देखेंगे क्योंकि इसी क्वेश्चन के बेस पर आगे के दो तीन क्वेश्चंस होने वाले हैं। देखो, जब भी हम रिसर्च करते हैं, अब रिसर्च क्यों की जाती है? कोई हमारे पास प्रॉब्लम है या रियल लाइफ में प्रॉब्लम है या सोशल कोई प्रॉब्लम है, किसी भी फील्ड में कोई प्रॉब्लम है, उस प्रॉब्लम के सॉल्यूशन तक पहुँचने के लिए हम रिसर्च करते हैं। मान लीजिए कहीं पर कोई भूकंप आ गया, अनवांटेड बाढ़ आ गई, तो वो एक प्रॉब्लम हो गई, ठीक है।
अब वो प्रॉब्लम क्यों हुई, इसके पीछे क्या कारण था, उसके सॉल्यूशन तक जाने के लिए हम रिसर्च करते हैं। बड़े-बड़े रिसर्चर्स वहां पर रिसर्च करते हैं कि ये क्यों हुआ, क्या इसके पीछे रीजन था, और फिर वो बताते हैं कि हाँ, हम इंसान जो गड़बड़ कर रहे हैं उसकी वजह से हुआ या कोई भी चीजें ऐसे हो सकती हैं। तो इसीलिए रिसर्च करने के लिए सबसे पहली चीज जो किसी पर्सन के पास होनी चाहिए वो होती है एक प्रॉब्लम। अगर आपके पास प्रॉब्लम ही नहीं होगी तो आप ढूंढोगे क्या, तब तो रिसर्च होगी ही नहीं। तो सबसे पहले आपको रिसर्च के प्रॉब्लम के बारे में पता होना चाहिए। अब प्रॉब्लम तो बहुत सारी होती है, लेकिन प्रॉब्लम के सॉल्यूशन तक पहुंचने के लिए आपको क्या करना होता है, ऑब्जेक्टिव्स को डिफाइन करना होता है। अब प्रॉब्लम हमारे पास है, उस प्रॉब्लम से क्या-क्या उद्देश्य हम निकाल सकते हैं, कैसे उसके सॉल्यूशन तक पहुंच सकते हैं। सो, पहला स्टेप है ऑप्शन नंबर वन, दूसरा स्टेप है ऑप्शन नंबर टू। अब यहाँ पर ऑब्जेक्टिव देखने के बाद आपको पता चलता है कि आप कौन सा मेथड यूज करोगे। रिसर्च के बहुत से मेथड्स होते हैं, हमने ऑलरेडी कल डिस्कस कर लिया है, राइट। सो वो जो रिसर्च के मेथड्स है उसमें से कौन सा मेथड उस कंडीशन पे बेस्ट सूटेबल होगा वो ढूंढना जरूरी है। उस मेथड को सेलेक्ट करने के बाद आपको फिर डेटा कलेक्ट करना है। उस मेथड, उस रिसर्च के सॉल्यूशन को ढूंढने के लिए आपको जो भी डेटा चाहिए, जो भी रिकॉर्ड्स चाहिए, लोगों से इंटरव्यूज लेने पड़ सकते हैं कि उनके इसके बारे में क्या कहना है, तो ये सब के लिए डेटा कलेक्शन इंपॉर्टेंट होता है। उसके बाद आता है डेटा कलेक्ट कर लिया। अब जरूरी तो नहीं है कि आप जो भी डेटा इकट्ठा कर रहे हो, जितने भी लोगों से इंटरव्यू ले रहे हो, वो सब बिल्कुल सही होगा। तो उस डेटा को कलेक्ट, मान लीजिए सौ लोगों से आपने डेटा कलेक्ट कर लिया, सौ में से हो सकता है फाइनल आप अस्सी करो, ट्वेंटी को रिजेक्ट कर दो, तो इसके लिए डेटा एनालिसिस भी जरूरी होता है। और रिजल्ट एंड डिस्कशन तो दिखती सी बात है कि सबसे अंतिम स्टेप ही होगा। सो करेक्ट आंसर क्या है, option number two, that is one two four three and five six. Okay, बहुत इजी क्वेश्चन था, इतना डिटेल में मैंने इसलिए बताया क्योंकि इसी पे बेस आगे क्वेश्चन आएगा। देखो इसमें भी पूछा था ना steps of research correct sequence, इसमें भी पूछा है रिसर्च के स्टेप्स का करेक्ट सीक्वेंस। चीजें वही हैं जो हमने यहाँ पर देखी, बस उसको लिखने का और पूछने का तरीका अलग है। ओके, तो सबसे पहले क्या स्टेप होगा, research of sorry selection of topic, यानी कि विषय आपको पता होना चाहिए। रिव्यू करेंगे लिटरेचर का, जो पुराने साहित्य हैं उनके बारे में पढ़ोगे, या फिर ये देखो ये तीन जगह पर सेम ऑप्शन है, तो इससे आपको क्लियर हो जाएगा कि आपका आंसर बी तो बिल्कुल नहीं होगा। आपने टॉपिक ढूंढ लिया, उसके बाद रिसर्च रिव्यू करोगे, लिटरेचर का रिव्यू करोगे। देखो एक बार आपको टॉपिक मिल गया, टॉपिक का यहाँ पर मतलब है कि आपको ये पता चल गया कि प्रॉब्लम क्या है, अब एक बार प्रॉब्लम मिल गई तो ऐसा तो नहीं है कि आपको लगा कि अरे ये तो बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, चलो इस पे सॉल्यूशन ढूंढते हैं, और आप सीधा सॉल्यूशन ढूँढने लग गए। ये सबसे गलत चीज होती है। आपके सामने अगर कोई प्रॉब्लम आ रही है, सोशल प्रॉब्लम या कोई भी बड़ी प्रॉब्लम, और एज एन रिसर्चर आप सोच रहे हो उसके बारे में रिसर्च करने का, तो सबसे पहले आपको रिव्यू करना है लिटरेचर का। आपको उस प्रॉब्लम से रिलेटेड पहले जो भी रिसर्च हुई है उनको अच्छे से पढ़ना है, उनके बारे में अच्छे से स्टडी करना है। कहीं ऐसा ना हो कि जिस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन आप ढूंढना चाह रहे हो उसका ऑलरेडी एक बेस्ट सॉल्यूशन किसी ने दे दिया हो, तब तो आपकी रिसर्च वेस्ट हो जाएगी, आपका समय, पैसा, एनर्जी सब वेस्ट हो जाएगा। तो प्रॉब्लम आने के बाद आपको पढ़ना है कि इस प्रॉब्लम के बारे में आज तक किसी ने क्या-क्या सर्च किया है, क्या किसी ने इसके बारे में कुछ किया भी है या नहीं किया है। उसके बाद फिर डेटा को कलेक्ट करोगे और जो भी आपने फाइंडिंग्स, जो भी आपके रिजल्ट आए हैं, फाइंडिंग्स का मतलब है रिजल्ट आया है, तो ये होगा लास्ट ऑप्शन। ओके, सो ये देखो सेम चीजें थी, बस पूछी डिफरेंट तरीके से गई थी। Okay, so review of literature कभी भी पहला स्टेप हो ही नहीं सकता। और इसमें भी देखो टॉपिक सेलेक्ट करने के बाद डेटा इकट्ठा अगर कर लिया, और डेटा इकट्ठा करने के बाद डेटा इकट्ठा एक दिन में तो होगा नहीं, 10 12 15 दिन मिनिमम ये मानकर चलते हैं छोटे से रिसर्च के लिए। उसके बाद फिर पुराने रिसर्च में देखोगे कि ये चीजें किसी ने की हैं या नहीं की हैं, तब तो आपका ये वाला समय बिल्कुल बर्बाद हो गया ना। इसीलिए इन चीजों पे आपने ध्यान देना है। और इस वाले क्वेश्चन में फाइंडिंग्स यानी कि रिजल्ट, रिजल्ट हमेशा लास्ट में आता है, तो ये ऑप्शन इसलिए गलत होगा। आई होप स्टूडेंट्स ये आप चीजें समझ रहे हो। सेशन पसंद आ रहा है, बेझिझक कोई डाउट है तो भी बता दीजिए। सेशंस पसंद आ रहे हैं तो मुझे मोटिवेट करने के लिए जरूर कमेंट कर दीजिएगा, एंड चाहते हो कि मैं इसको कंटिन्यू करूँ तो भी मुझे बता दीजिए। अगला क्वेश्चन है a good review of research literature aims at. अब देखो हमने रिसर्च लिटरेचर के रिव्यू की बात की, शोध साहित्य की एक अच्छी समीक्षा की बात की, तो उसका उद्देश्य क्या होता है? उसका उद्देश्य होता है generating research questions and validating those questions, कि अनुसान, अनुसंधान प्रश्न उत्पन्न करना कि हमारे रिसर्च से रिलेटेड क्या-क्या क्वेश्चंस उठ सकते हैं, क्या-क्या क्वेश्चंस हम ढूंढ सकते हैं, उनको पहले अच्छे से समझना और उन क्वेश्चंस को वैलिडेट करना कि ये बिल्कुल मान्य है। ये भी चीजें रिसर्च लिटरेचर के रिव्यू में आती हैं। देखो अगला क्वेश्चन है sequential operation in scientific research. यहाँ पर वैज्ञानिक अनुसंधान, साइंस में कितने रिसर्च होते हैं, हर रोज नया एक रिसर्च होता है, तो साइंटिफिक रिसर्च में क्या स्टेप्स होंगे, ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार एग्जाम में आता है। आंसर पर जाते हैं। तो पहला है कोवेरिएशन, सह भिन्नता, कि ऑलरेडी अगर इस चीज पे रिसर्च हो चुकी है तो हम ऐसा क्या करें कि वो थोड़ा अलग हो।
Elimination of spurious relations, नकली का उन्मूलन संबंध, जर्नलाइजेशन सामान्यीकरण और थियोराइजेशन सिद्धांतीकरण। तो ये होते हैं इसके स्टेप्स, याद रख लीजिए। एज इट इज एग्जाम में आना होगा तो इसमें से एज इट इज ही क्वेश्चन आएगा, नहीं तो नहीं आएगा। ओके, अगला क्वेश्चन है the probability sampling procedures are mostly used in which of the following researches. अब देखो होता क्या है, रिसर्च में हमारे पास एक टॉपिक होता है सैम्पलिंग, नमूनाकरण जिसको बोलते हैं। सैम्पलिंग दो टाइप की होती है, एक होता है प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग, एक होता है नॉन प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग। अगले वीडियो में इस पे क्वेश्चंस मैं लेकर आऊंगी। सो यहाँ पे नॉन, सॉरी, यहाँ पर प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग प्रोसीजर की बात की है, तो किस किस रिसर्च में इसको यूज किया जाता है? सो इसको यूज किया जाता है सर्वे रिसर्च के दौरान, एक्सपेरिमेंटल रिसर्च के दौरान और कोरिलेशनल डिजाइन बेस्ड रिसर्च के दौरान। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको नोट कर लीजिए। प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग और नॉन प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग अगली वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। अगला क्वेश्चन है which of the following sequences represents the most logical sequence in doing research. देखो ये भी सेम क्वेश्चन है, रिसर्च के दौरान सबसे वैलिड स्टेप्स जो है, लॉजिकल सीक्वेंस जो है वो आपको ढूंढना है। पहला हमने बताया आइडेंटिफाई करना है और रिसर्च के प्रॉब्लम को डिफाइन करना है। यहाँ पर देखो आइडेंटिफाई ऑफ रिसर्च प्रॉब्लम है, survey of research, definition of research problem है, defining research variable. So variables को कभी भी सबसे पहले डिफाइन नहीं किया जाता। और यहाँ पर रिसर्च के प्रॉब्लम का टर्म तो लिखा है लेकिन उसका सर्वे करने की बात की गई है, ठीक है, तो ये भी गलत हो जाएगा। अब यहाँ पर इस स्टेप को दो में बांटा गया है, identify research problem, defining population and sampling. तो पॉपुलेशन और सैम्पलिंग भी नहीं आता पहले, ठीक है, तो पहले स्टेप में हमेशा डिफाइन करते हैं रिसर्च के प्रॉब्लम को, उसके बाद हाइपोथीसिस यानी कि परिकल्पना, परिकल्पना को रखा जाता है, उसके बाद परिकल्पना को टेस्ट किया जाता है और लास्ट में रिजल्ट्स को अनाउंस किया जाता है, ठीक है। अब अनाउंस नहीं, रिजल्ट्स की रिपोर्ट बनाई जाती है। अब देखो हाइपोथीसिस क्या होता है, मान लीजिए एक प्रॉब्लम है सबसे पहले तो उस प्रॉब्लम को मैंने डिफाइन कर लिया, आइडेंटिफाई किया पहले तो, उसके बाद उस प्रॉब्लम को डिफाइन कर लिया, डिटेल में लिख दिया कि ये ये प्रॉब्लम है मुझे जो लग रही है, इस प्रॉब्लम का ये ये सॉल्यूशन हो सकता है। हम बोलेंगे अच्छा ये इतनी बड़ी प्रॉब्लम है, इसका ये दो तीन सॉल्यूशन है, अगर एक भी अप्लाई हो जाए तो आंसर मिल जाएगा, इस प्रॉब्लम से बाहर हम दुनिया को निकाल सकते हैं। लेकिन अब होता है ना, हर प्रॉब्लम के सॉल्यूशन का रास्ता आसान नहीं होता। तो ये क्या हो गया, ये हाइपोथीसिस हो गया, हमने परिकल्पना कर दी। मान लीजिए मैं किसी प्रॉब्लम में फंस गई, मैं अपनी एक फ्रेंड के पास गई, उन्होंने मेरे को इस प्रॉब्लम से बाहर निकलने का रास्ता बताया, फ्रेंड बी ने दूसरा रास्ता बताया, फ्रेंड सी ने तीसरा रास्ता बताया। मैंने बोला तीनों के रास्ते सॉल्यूशन तक जा रहे हैं, लेकिन इसके वाले फ्रेंड ए के वाले सॉल्यूशन में ये हो सकता है कि अगर बीच में गड़बड़ हो गई तो ज्यादा दिक्कत हो जाएगी। बी में ऐसा है उसने खुद भी श्योरिटी नहीं दी मुझे, और सी का अच्छा रास्ता। तो ये हाइपोथीसिस थी, उन्होंने परिकल्पना हमें दे दी। अब उस परिकल्पना को टेस्ट करना कि कौन सा एग्जैक्ट में मैं फॉलो करूं, किसका क्या फायदा होगा क्या नुकसान होगा, वो उस परिकल्पना को टेस्ट करना है, उसकी परीक्षण करना है, ठीक है। और उसके बाद परिणामों को रिपोर्ट करना होता है last step. Which of the following are not probability sampling techniques? निम्नलिखित में से कौन सी संभाव्यता नमूनाकरण तकनीक नहीं है? तो सबसे पहले आप लोगों को मैं बताती हूँ कि सैंपल क्या होता है और इसमें प्रोबेबिलिटी सैंपलिंग क्या होती है, ठीक है। उसके बाद ये क्वेश्चन आपके लिए बहुत इजी हो जाएगा। अब देखो, मान लीजिए कोई एक रिसर्चर है, वो जा रहे हैं अपने रिसर्च के लिए लोगों का इंटरव्यू लेने, एंड अपने रिसर्च के लिए वो चले गए किसी कॉलेज में। अब मान लीजिए कि उस कॉलेज में एक हजार स्टूडेंट्स हैं। अब एक हजार स्टूडेंट्स का वो इंटरव्यू या फीडबैक या एक हजार स्टूडेंट से वो उनके व्यूज तो नहीं पूछ सकते, तो इसलिए क्या करते हैं, ये हो गया टोटल पॉपुलेशन कि कितने लोग हमारे आसपास हैं। पॉपुलेशन में से कुछ लोगों को सेलेक्ट किया जाता है। मान लीजिए एक हजार में से उन्होंने सिर्फ चालीस लोगों को सेलेक्ट किया। अब ये चालीस क्या हो गया, ये हो गया सैंपल, ये हो गया एक नमूना। अब यहाँ पर सवाल आता है कि हजार लोगों में से चालीस को सेलेक्ट करने के लिए उन्होंने क्या किया होगा कि रैंडम चालीस लोग उठा लिए, बस जो पहले चालीस सामने आए उनको उठा लिया, या फिर किसी पर्टिकुलर सब्जेक्ट के चालीस बच्चों को उठाया, या पूरे कॉलेज में जिन स्टूडेंट्स के टॉप टॉप फोर्टी स्टूडेंट्स जो हैं उनको उठाया। तो ये सारी चीजें हमें बताती हैं सैम्पलिंग टेक्निक्स। तो सैंपल क्या होता है? टोटल पॉपुलेशन में से कुछ लोगों को या कुछ चीजों को सेलेक्ट करना, दैट इज कॉल्ड सैंपल। और सैम्पलिंग में हमारे पास दो टाइप्स होते हैं, एक होता है प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग जिसको कहा जाता है संभाव्यता नमूनाकरण, और एक होता है non probability sampling. Okay, so probability आप लोगों ने बचपन में पढ़ी है, सब लोगों ने नाइन्थ टेंथ में ये टॉपिक पढ़ा होता है। प्रोबेबिलिटी का मतलब होता है रैंडम सिलेक्शन, रैंडम सिलेक्शन, ठीक है। रैंडम सिलेक्शन से मतलब होता है कि हमने यहाँ पर कोई रूल्स, कोई नियम, कोई कानून किसी पे नहीं थोपा, बस रैंडमली जो पर्सन हमारे सामने आया हमने उसको उठा लिया। और नॉन प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग में क्या होता है, कुछ रूल्स लगाने पड़ते हैं कि हमें हजार में से सिर्फ वही बच्चा चाहिए जो कि कंप्यूटर साइंस बैकग्राउंड से हो, तो ये नॉन प्रोबेबिलिटी आ गया। और बस हमने बोल दिया कि एक हजार में से कोई भी जो चालीस बच्चा सबसे पहले हमें दिख गया हम उसको ले लेंगे, तो वो हो गया नॉन, वो हो गया प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग। तो ये बेसिक मैंने आपको क्वेश्चन पर जाने से पहले क्लियर कर दिया है। अब देखो, अब आपको इसके आंसर्स आने चाहिए। सो नॉट प्रोबेबिलिटी, यानी कि प्रोबेबिलिटी के टाइप कौन से नहीं है। तो ये हमारे पास प्रोबेबिलिटी के चार टाइप्स होते हैं, सिंपल रैंडम, स्ट्रेटिफाइड, सिस्टमैटिक और क्लस्टर। सिंपल रैंडम देखो दो लाइंस हैं, इसमें से किसी को भी उठा लिया हमने, जो हमें पसंद आया, जिसके कपड़े हमें पसंद आए, जिसकी हाइट हमें पसंद आई, हमने उनको उठा लिया। स्ट्रेटिफाइड क्या होता है, ये फीमेल और ये मान लीजिए मेल है, ठीक है। हमने क्या किया, मेल और फीमेल को अलग अलग रख लिया और यहाँ में से छह हैं, छह में से दो उठा लिए, ठीक है। उसके बाद यहाँ में से चार उठा लिए, तीन उठा लिए। ये स्ट्रेटिफाइड होती है जिसमें हम स्ट्राटा बनाते हैं, छोटे छोटे ग्रुप्स बनाते हैं। यहाँ पर मैं ये चीजें आपको बता रही हूँ, लेकिन क्वेश्चन देखो, नॉट प्रोबेबिलिटी, तो प्रोबेबिलिटी कौन है, सिंपल रैंडम भी प्रोबेबिलिटी है, स्ट्रेटिफाइड भी प्रोबेबिलिटी है और क्लस्टर सैंपलिंग यहाँ पर देख सकते हो, क्लस्टर सैंपलिंग भी प्रोबेबिलिटी है। तो ये चार नाम आपको याद रखने हैं, इस तरीके के क्वेश्चंस आपके लिए आसान हो जाएंगे। अब जो आता है स्नोबॉल सैंपलिंग और कन्वीनियंस सैंपलिंग, ये है नॉट प्रोबेबिलिटी यानी कि नॉन प्रोबेबिलिटी सैंपलिंग के टाइप्स। तो प्रोबेबिलिटी के चार टाइप्स होते हैं। ये वाली इमेज का स्क्रीनशॉट लेके इसको अच्छे से समझो, पढ़ने की भी जरूरत नहीं है, सिर्फ ये फोटोज जो बनी है इन्हीं से आपको क्लियर हो जाएगा कि क्या कहना चाहता है। अगला क्वेश्चन है, from the given list below identify those which are called non probability sampling. So देखो गैर संभाव्यता नमूनाकरण कौन कौन से हैं, सिंपल रैंडम है नहीं है, ये क्या होता है, ये प्रोबेबिलिटी होता है। डायमेंशनल हमने अभी तक नहीं पढ़ा, स्नोबॉल हमने अभी तक नहीं पढ़ा, क्लस्टर हम पढ़ चुके हैं, तो ये भी क्या है, प्रोबेबिलिटी है। स्ट्रेटिफाइड हमने पढ़ लिया, ये भी क्या है, प्रोबेबिलिटी है। सो नॉन प्रोबेबिलिटी में कौन कौन से आ जाएंगे, इसमें आ जाएंगे आपके पास डायमेंशन सैंपलिंग, स्नोबॉल सैंपलिंग और कोटा सैंपलिंग। इसके अलावा एक और होता है voluntary response sampling and purposive sampling. Okay, so ये चार नाम याद रख लीजिए। बेसिक सी डेफिनेशन भी है यहाँ पर एंड डिटेल्ड वीडियो ऑलरेडी मैं आपके लिए ला चुकी हूँ सैंपलिंग पे, थियरी सेशन है कवर किया हुआ, अगर आपने वो अभी तक नहीं देखा है मुझे कमेंट करके बता दीजिए, मैं आपको लिंक दे दूंगी। ओके, सो ये है किस तरीके से प्रोबेबिलिटी सैंपलिंग और नॉन प्रोबेबिलिटी को आपको नाम याद रखने हैं एंड क्वेश्चंस आपके आसानी से सॉल्व हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन है, in which of the following sampling methods employed in research the units comprising the sample are given equal and independent chance. किसमें सभी लोग, जितने जैसे हजार लोग हैं, किस कौन सा वो ऐसा नमूनाकरण का प्रकार है जिसमें सभी इकाइयों को समान और स्वतंत्र मौका दिया जाता है। सो समान और स्वतंत्र मौका दिया जाता है किसमें, देखिए बहुत इजी है, हम डिस्कस कर चुके हैं चीजें। तो ये क्वेश्चन वैसे तो मैंने जानबूझकर ऐड किया है क्योंकि सब में इक्वल समान और स्वतंत्र अधिकार दिए जाते हैं सिंपल रैंडम सैंपलिंग के केस में, ठीक है। लेकिन यहाँ पर आपके पास सिंपल रैंडम सैंपलिंग का ऑप्शन ही नहीं है, तो अगर सिंपल रैंडम आपको आंसर लगे लेकिन वो ऑप्शन नहीं हो तो हमेशा आपको क्लस्टर सैंपलिंग, क्लस्टर नमूनाकरण को ही सही आंसर चुनना है। ओके, सो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। जहाँ पर भी सर्वे होते हैं, बहुत ज्यादा लोग हमारे पास है लेकिन सब लोगों को हम नहीं चुन सकते और कुछ लोगों को चुनना होता है, वहाँ पर क्लस्टर सैंपलिंग सबसे बेस्ट एक टाइप होता है। ओके, क्लस्टर का मतलब ये होता है कि बड़े ग्रुप में से छोटे-छोटे ग्रुप्स बनाने और उन छोटे-छोटे ग्रुप्स में से भी फिर किसी-किसी को सेलेक्ट करना। सो आंसर हो गया ऑप्शन नंबर 2। अगला क्वेश्चन है which of the two statements given from the following statements are correct. So यहाँ पर स्टेटमेंट्स दिए हैं, इसमें से कौन सी दो सही हैं। पहली डेफिनेशन बोलती है सैंपलिंग यानी कि नमूनाकरण क्या है, related error is subsumed under the category of non sampling error. ठीक है, कोई भी अगर संबंधित त्रुटि आ जाती है उसको गैर नमूनाकरण त्रुटि श्रेणी के अंदर उसको हमेशा नॉन सैंपलिंग एरर के अंदर रखा जाता है। दूसरा है sampling error does not occur in multi stage cluster sampling. Multi stage cluster sampling में इसको त्रुटि नहीं होती है, इस प्रकार की त्रुटि नहीं होती है। Inaccurate sampling frame and non-response are examples of sampling related errors and there is an inverse relation between heterogeneity of population and sampling errors. ठीक है, सो ये हर एक जो important terms है, heterogeneity हो गया, sampling related errors हो गया, ये हम डिस्कस कर चुके हैं। नहीं देखा है वो लेक्चर, कमेंट कीजिए, लिंक मैं आपको दे दूँगी। ठीक है, सो इसका आंसर डायरेक्ट आपको पता हो जाएगा कि फर्स्ट एंड थर्ड। सैम्पलिंग क्या होता है, सैम्पलिंग रिलेटेड एरर्स जो होते हैं उसको हमेशा नॉन सैम्पलिंग एरर की कैटेगरी में रखा जाता है, बिल्कुल सही है। उसके बाद इनएक्यूरेट सैम्पलिंग फ्रेम, अगर हम देखो हजार लोगों में से हम बोलते हैं कि हमें टॉप 50 बच्चे चाहिए, वही हमने गलत बच्चे सेलेक्ट कर दी तो दिखती सी बात है हमारा रिसर्च, हमारा सैंपल फेल हो जाएगा। तो यही चीज यहाँ पर कहा है, इसलिए उसको ये उसका एक बेस्ट एग्जाम्पल है सैम्पलिंग रिलेटेड एरर का। ओके, अगला क्वेश्चन है when a sample is chosen because it is available to the researcher is known as. अब हमने ना हमें हमने 8 टाइप के सैम्पलिंग मेथड्स देख लिए, ठीक है। उन 8 मेथड्स में रिसर्चर ने क्या किया, जल्दी जल्दी में कोई भी सैंपल का मेथड यूज कर लिया क्योंकि सिर्फ रिसर्चर के सामने वही अवेलेबल था। कोई भी सैंपल उठा लिया, हजार में से रिसर्चर सोच समझ के नहीं गया कि उसको कौन सा सैम्पलिंग मेथड फॉलो करना है, उन्होंने क्या कर दिया, फटाफट बस गए, समय कम था, एकदम से उन्होंने क्या कर दिया, लोगों को सेलेक्ट कर लिया, सैंपल कलेक्ट कर लिया। तो ये कौन सा मेथड होता है, ये होता है कन्वीनियंट सैम्पलिंग, आराम नमूना। कन्वीनियंट क्या होता है, आपको बोला जाता है ना अपने कन्वीनियंस के हिसाब से पढ़ा कीजिए कि जब आपको सही लगे, जो आपको सही लगे, जो आपको इजी लगे, उस अकॉर्डिंग जो हम काम करते हैं, जो अपने कंफर्ट जोन में हम रहकर काम करते हैं, जिसमें हमें ज्यादा असुविधा ना हो, उसको कन्वीनियंट कहते हैं। तो ये कन्वीनियंट सैम्पलिंग भी उसी से रिलेटेड है। सो, टेस्टिंग में सबसे पहला और सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है टी टेस्ट के ऊपर, जिसमें पूछा गया है a student's T test is typically used for. आमतौर पर देखो टी टेस्ट को यूज किया जाता है जिसमें कि अगर हम विद्यार्थियों के द्वारा टी टेस्ट को यूज करें तो उसका क्या कारण होता है। It is used in comparing two groups to see if their means differ, यानी कि दो ग्रुप्स हैं अगर स्टूडेंट्स के और हमें चेक करना है कि उनके मीन्स और उनके रिजल्ट्स जो है वो अलग-अलग आए हैं, उसको चेक करने के लिए टी टेस्ट को यूज किया जाता है। अगला ऑप्शन बोलता है in comparing multiple groups to see if their means are different, यानी कि दो ग्रुप नहीं, दो से ज्यादा ग्रुप्स के अगर मीन्स हमें कंपेयर करने हैं और चेक करने हैं, क्या उस केस में हम स्टूडेंट्स के टी टेस्ट को यूज करेंगे। तीसरा बोलता है in testing the stationarity of a time series, यानी कि किसी समय श्रृंखला की स्थिरता का परीक्षण करने में, कोई देखना है कि स्थिर है कोई समय का टेस्ट या फिर नहीं, उसको चेक करने के लिए टी टेस्ट यूज किया जाता है, या फिर in testing the goodness of fit of a model. तो यहाँ पर देखो, कल अगर आपने थ्योरी सेशन देखा है तो आपको पता होगा जहां पर भी टी टेस्ट होता है, टी से का याद रखिए टू टेस्ट, टू का मतलब है कि सिर्फ दो ग्रुप्स को यहाँ पर कंपेयर किया जाता है। सो करेक्ट आंसर बहुत आसान है, option number one. T test मतलब टू टेस्ट, यानी कि दो ग्रुप्स को कंपेयर किया जा रहा है, चाहे वो स्टूडेंट्स के ग्रुप हो चाहे वो कोई और ग्रुप हो, बस दो की यहाँ पर बात की जाती है तो वो टी टेस्ट ही होता है। ओके, अगर आप लोगों ने अभी तक थ्योरी सेशन नहीं देखा है जिसमें ये सारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर किए हैं मैंने, तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप उसको चेक जरूर कीजिएगा। इसी के साथ फिर आप देख सकते हो अगला क्वेश्चन है मैच द फॉलोइंग से रिलेटेड, ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, 2021 में एज इट इज पूछा गया था। टाइप्स ऑफ टेस्ट दिए गए हैं जैसे कि Kruskal Wallis test, Z test, ANOVA test और काई स्क्वायर टेस्ट, और दूसरी तरफ subject matter of the problem. Okay, so देखो यहाँ पर अनोवा टेस्ट, हम लोगों ने कल अनोवा टेस्ट को भी अच्छे से पढ़ लिया था। ओके, काई स्क्वायर टेस्ट को भी पढ़ लिया था। काई स्क्वायर टेस्ट का एक मैं आपको ना छोटा सा ट्रिक बताती हूँ, एक छोटा सा कीवर्ड बताती हूँ कि कहीं पर भी काई स्क्वायर टेस्ट अगर दिख जाए, और हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स भी यहाँ पर देख सकते हो, ठीक है, कहीं पर भी काई स्क्वायर परीक्षण अगर दिख जाए आप लोगों को तो उसको फिट की अच्छाई का परीक्षण करने के लिए गैर पैरामीट्रिक परीक्षण के साथ हमेशा मैच करना है। कहीं पर भी गुडनेस ऑफ फिट ये टर्म आपको नजर आती है तो बिना सोचे समझे, बिना कंफ्यूज हुए आप डायरेक्टली उसको काई स्क्वायर टेस्ट के साथ मैच कर सकते हो। ओके, सो डी को अगर हम थर्ड के साथ मैच करते हैं, देखो ये कीवर्ड से हमने डायरेक्ट आंसर ढूंढ लिया, ऑप्शन नंबर वन। बाकी के ऑप्शन भी देख लेते हैं। देखो जी टेस्ट क्या होता है? Testing the difference between means of two sample groups. दो सैंपल ग्रुप्स के बीच का टेस्ट अगर हमें करना है तो जी टेस्ट उसमें यूज होता है। Then we have ANOVA test, parametric test to compare means of more than two population group. दो या दो से दो ग्रुप हैं तो जी टेस्ट और टी टेस्ट यूज होते हैं। ओके, जी टेस्ट में भी दो ग्रुप हैं, टी टेस्ट में भी दो ग्रुप है, लेकिन जी टेस्ट बेसिकली इनके रिजल्ट पर फोकस करता है, टेस्टिंग के बाद जो रिजल्ट आता है उसके कंपैरिजन पे फोकस करता है। एंड दो से ज्यादा ग्रुप्स की अगर बात की जा रही हो तो go for ANOVA test. Okay, and Kruskal Wallis test क्या होता है? नॉन पैरामीट्रिक टेस्ट होता है to compare means of two means of more than two population group. इसमें कंपेयर किया जाता है दो या दो से ज्यादा बड़े ग्रुप्स के रिजल्ट को, उनके मीन्स को। Okay, so Hindi medium students भी देख सकते हो, करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर वन। अब एक चीज यहाँ पर आप लोगों के साथ और शेयर कर देना चाहती हूँ। अनोवा पढ़ रहे हो ना आप लोग, अनोवा का मतलब क्या होता है ये एग्जाम में पूछा जाता है। अनोवा का मतलब होता है analysis of variance, analysis of variance, ठीक है। ये क्या होता है? ये एक पैरामीट्रिक टेस्ट होता है। कुछ टेस्ट हमारे पास नॉन पैरामीट्रिक होते हैं, कुछ पैरामीट्रिक होते हैं। सो अनोवा टेस्ट हमेशा एक पैरामीट्रिक टेस्ट होता है, मतलब कि इसका कुछ पैरामीटर्स डिसाइडेड होते हैं पहले से, ठीक है, जो कि दो या दो से ज्यादा पॉपुलेशन ग्रुप के मीन्स को कंपेयर करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। सो, देखो इस एक क्वेश्चन से आपके चार पॉइंट्स क्लियर हो गए जो कि एग्जाम में आपको बहुत हेल्प करेंगे। अगला क्वेश्चन है, Which of the following statistical test examines the equality of two means? दो मीन्स की, दो साधनों की समानता की जांच करने के लिए कौन से टेस्ट का इस्तेमाल किया जा सकता है? ठीक है, कौन से स्टैटिस्टिकल टेस्ट का यानी कि सांख्यिकीय परीक्षण का इस्तेमाल किया जा सकता है? सो, देखो ऑप्शन है F test, T test, chi square, Mann Whitney U test और कोलमोगोरोव स्मिरनोव टेस्ट। ठीक है, सो ज्यादातर आपको इन तीन में से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। सो करेक्ट आंसर है यहाँ पर बी एंड डी, यानी कि टी टेस्ट और Mann Whitney U test, ठीक है। सो ये पूछे जाते हैं। तो सबसे पहले टी टेस्ट हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। दो ग्रुप्स के मीन्स को कंपेयर करता है एंड डिटरमाइन करता है, हमें बताता है कि ये एक दूसरे के साथ क्यों डिफरेंट है, एक दूसरे से क्यों अलग है। उसके बाद ऑप्शन नंबर डी जो है ये क्या है, इसको हम लोग विल्कोनॉक्स रैंक सम टेस्ट भी बोलते हैं, रैंक सम टेस्ट के नाम से भी इसको जाना जाता है, ठीक है। एफ टेस्ट जो होता है ये आपका अनोवा टेस्ट से जुड़ा होता है, ये क्वेश्चन भी एग्जाम में आ चुका है, कई बार पूछा जा चुका है। एंड काई स्क्वायर टेस्ट का एक आ, ये है, जैसे देखो काई स्क्वायर टेस्ट यानी कि एक्स स्क्वायर इसको लिखते हैं, वैसे ही अनोवा टेस्ट को एफ टेस्ट भी लिखते हैं, सिंपल एफ भी आप इसको बोल सकते हो। ओके, सो आंसर आपको मिल गया। अगला क्वेश्चन है, in conducting one way analysis of variance which of the following test statistics would be used? So direct answer है इसका F test. F test का मतलब क्या हो गया, अभी मैंने बताया, इसका मतलब है ANOVA test. One way analysis कि सिर्फ एक ही तरफ से एनालिसिस हमें करना है डिफरेंट वेरिएंसेस का, तो वहां पर एफ टेस्ट को यूज किया जाता है। लास्ट क्वेश्चन है, chi square test measures which of the following. So मैंने आपको ट्रिक बता दिया था पहले क्वेश्चन में ही, काई स्क्वायर टेस्ट होगा यानी कि गुडनेस ऑफ फिट होगा। ये देखो सेम क्वेश्चन को डिफरेंट तरीके से पूछा गया है। सो, इसका आंसर आप लोगों को पता है, ऑप्शन नंबर टू है कि कभी भी काई स्क्वायर टेस्ट होगा तो go for goodness of fit. Okay, so सबसे पहला क्वेश्चन है, a hypothesis can be described as. एक परिकल्पना जो होती है रिसर्च में उसको हम किस प्रकार से वर्णित कर सकते हैं। सो, देखो सबसे पहले मैं आपको सिंपल सी लैंग्वेज में बताती हूँ कि हाइपोथेसिस होता क्या है। हाइपोथेसिस परिकल्पना करना या फिर इसको गेस करना भी हम बोल सकते हैं। अब ये एक ऐसा टॉपिक है जो कि आपको सिलेबस में लिखा हुआ कहीं पर मिलेगा नहीं। आप लोगों को सिलेबस में अगर देखना है तो आप देखो स्टेप्स ऑफ रिसर्च लिखा होगा, रिसर्च का ही एक स्टेप आ जाता है हाइपोथेसिस मार्किंग, ठीक है। सो जहां पर हम हाइपोथेसिस यानी कि किसी चीज को गेस करते हैं, तो देखो एक एग्जाम्पल के साथ चीजों को शुरू करते हैं। मान लीजिए कि आप किसी प्रॉब्लम में फंस गए, आप पहले अपने एक फ्रेंड एक्स के पास गए, फिर अपने दूसरे फ्रेंड वाई के पास गए। दोनों फ्रेंड्स के साथ आपने अपनी प्रॉब्लम शेयर की एंड उसके बाद दोनों फ्रेंड्स ने क्या किया, आपको कोई सॉल्यूशन बता दिया। अब आपको दो सॉल्यूशन तो मिल गए, लेकिन आप कंफ्यूज हो रहे हो कि कौन सा सॉल्यूशन मुझे मेरे, कौन सा जो इन्होंने आइडिया दिया है वो मुझे मेरे सॉल्यूशन तक पहुंचाएगा। तो ऐसे केस में ये जो दो रास्ते हैं इसको हम हाइपोथेसिस बोल सकते हैं। एक ऐसी स्टेटमेंट जो कि हमारे पास है एक आइडिया हमारे पास है, लेकिन अब ये हम पे डिपेंड करता है कि हम कैसे इस आइडिया को टेस्ट करें, कैसे इस आइडिया को चेक करें कि ये हमें बेस्ट सॉल्यूशन देकर ही रहेगा, किसी बड़ी प्रॉब्लम में नहीं फंसाएगा। तो सिंपल सी लैंग्वेज में ये होता है रिसर्च में हाइपोथेसिस कि रिसर्च में किसी प्रॉब्लम के सॉल्यूशन तक पहुँचने के लिए जो स्टेप्स हम उठाते हैं या आगे आ, आगे आने वाले समय में हम प्लान जो करते हैं, क्या वो प्लान हमें बेस्ट सॉल्यूशन देगा, ये हमें हाइपोथेसिस मदद करता है जानने में। ओके, तो ये चीजें समझ आ गई तो क्वेश्चंस बहुत इजी हो जाएँगे। So hypothesis can be described as just a just as a hunch, एक अनुमान की तरह ही होता है ये। अ वाइल्ड गेस, एक बेतुका अनुमान इसको कहा जाता है। A type of statement made by researchers when they are attempting to get funding for their research. इसमें कहा है कि एक ऐसा रिसर्चर की ट्रिक होती है जिसमें वो अपनी शोध के लिए किसी से फंड यानी कि धन की थोड़ी सी हेल्प चाहते हैं, तो उस समय हाइपोथेसिस यूज किया जाता है। एंड फोर्थ ऑप्शन है a prediction of some sort regarding the possible outcome of a study, कि जो हम पढ़ रहे हैं भविष्य में वो हमें क्या सही सॉल्यूशन देगा, जो आगे हम स्टेप्स लेने वाले हैं कि क्या वो हमें सही राह में पहुंचाएगा, ये होता है हाइपोथेसिस। तो इसमें करेक्ट आंसर क्या है, ऑप्शन नंबर फोर। तो ऐसे ही क्वेश्चंस आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है रिसर्च हाइपोथेसिस आर, शोध परिकल्पनाएँ क्या होती हैं। जो करंट रिसर्च, किसी एक पर्टिकुलर मान लीजिए कोई भी एक टॉपिक है उस पर ऑलरेडी जो रिसर्च हो चुकी है उसको वापस पढ़ना, क्या ये रिसर्च हाइपोथेसिस होता है? Statements of predicted relationship between the variables, चर के बीच अनुमानित संबंधों के विवरण को क्या हम रिसर्च हाइपोथेसिस बोलते हैं? Such stated such that they can be confirmed और रिफ्यूटेड, ठीक है, कि ये एक ऐसी स्टेटमेंट होती है जिसको एक रिसर्चर अपने हिसाब से कंफर्म भी कर सकता है, यानी कि उसकी पुष्टि भी कर सकता है और उसका खंडन भी कर सकता है अगर उनको वो चीजें सही नहीं लगती हैं। ठीक है, अभी हमने पढ़ा था इसको एक्सेप्ट करना या नहीं करना एक रिसर्चर के हाथ में होता है, सो ऑप्शन नंबर सी भी सही है। एंड दो वेरिएबल्स हैं, वेरिएबल्स यहाँ पर कुछ भी हो सकते हैं, कोई पर्सन हो सकता है, कोई बुक हो सकती है, कोई डेटा हो सकता है, उनके बीच में रिलेशनशिप का अनुमान लगाना। एंड मैंने आपको पहले ही बताया था कि रिसर्च हाइपोथेसिस का मतलब है गेस करना होता है, तो प्रिडिक्शन का भी वही मतलब है, सो इसलिए करेक्ट आंसर है option number D, both B and C. Next question is formulation of hypothesis may not be required in. So जब भी परिकल्पना का निर्माण किया जाता है तो कौन सी वो एक ऐसी स्टडी है, एक ऐसा मेथड है जहाँ पर इसको फॉर्मुलेट करने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं पड़ती। सो, इसका करेक्ट आंसर है हिस्टोरिकल स्टडी। अब देखो हिस्ट्री एक ऐसी चीज है जो कि ऑलरेडी हो चुकी है, है ना। अब इसमें तो हम अनुमान लगा के क्या करेंगे, अगर मैं बोल दूं कि झांसी की रानी ने युद्ध लड़ा, उनको ये हाइपोथेसिस, ये परिकल्पना कर लेनी चाहिए, तो अब तो इसका कोई फायदा नहीं क्योंकि अब ना झांसी की रानी है ना उनका युद्ध है। तो हिस्टोरिकल स्टडीज जो होती है, ऐतिहासिक अध्ययन जो होता है रिसर्च के दौरान, उसमें परिकल्पना के निर्माण की कोई गुंजाइश ही नहीं होती।
अगला क्वेश्चन है, an educated guess about what is controlling some behaviour is called. ठीक है, किसी व्यवहार को नियंत्रित करने वाली चीज के बारे में शिक्षित अनुमान कहलाता है। क्या कहलाता है? हाइपोथेसिस कहलाता है। शिक्षित अनुमान होता है, हवा में तीर नहीं मारने होते हैं, एक नॉलेजेबल अनुमान होता है। ऐसा नहीं है कि बस हमें गेस करना है, हमें सॉल्यूशन तक पहुँचना है, कुछ भी कर लो, ऐसा यहाँ पर कभी नहीं होना चाहिए। अगला है, बहुपरिकल्पना पर कार्य करने की विधि का उपयोग करना सर्वोत्तम है। ठीक है, सो कौन सा वो मेथड है? ये है while planning your research study. So जब भी हम अपनी, अपने शोध अध्ययन की योजना बना रहे होते हैं तो उस समय बहुत सारे हाइपोथेसिस के ऊपर काम किया जाता है। ओके, अगला है, ये देखो जून 2007 का क्वेश्चन है। अब ये मत सोचिएगा कि इतना पुराना क्वेश्चन है तो क्या करें, यही क्वेश्चंस बेसिक होते हैं और इन्हीं के बेस पे क्वेश्चंस हमेशा आते हैं। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर कहा है to test null hypothesis, null hypothesis और alternative hypothesis. Theory lecture already हम डिस्कस कर चुके हैं। सो नल हाइपोथीसिस और ऑल्टरनेटिव हाइपोथीसिस में रिसर्चर्स जो शोधकर्ता होते हैं वो किसका उपयोग करते हैं? ये करते हैं काई स्क्वायर टेस्ट का उपयोग, जिसको एक्स स्क्वायर के नाम से, एक्स टू नहीं होगा, ये एक्स स्क्वायर है। ओके, ये सब चीजें जो हैं, ये टी टेस्ट, अनोवा टेस्ट, ये सब हम टेस्टिंग इन रिसर्च पे ऑलरेडी एक वीडियो में दो दिन पहले बना चुकी हूँ, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उसको जरूर देख लीजिएगा। ठीक है, वहां पे ये हमने डिटेल में पढ़ा है। Hypothesis can not be stated in, hypothesis को का जो कथन है वो कहाँ पर नहीं किया जा सकता, ये जनरल टर्म्स में नहीं किया जा सकता। ठीक है, सामान्य शर्तों के बेसिस पे इसको नहीं स्टेट किया जा सकता है। Next is what type of research would be least likely to include a research hypothesis, include in a research hypothesis. So research hypothesis कौन से रिसर्च टाइप में लीस्ट लाइकली टू यूज होता है, मतलब बहुत कम संभावना होती है उसको इस्तेमाल करने की, तो ये होता है डिस्क्रिप्टिव। और देखो जहां पर हम किसी प्रॉब्लम को बहुत ही ज्यादा डिटेल में डिस्क्राइब कर रहे हैं, डिस्क्रिप्टिव हमने आपको बताया था कि डिस्क्रिप्शन में डिस्क्रिप्टिव रिसर्च में हम सिर्फ उसकी डिस्क्रिप्शन देते हैं, आगे क्या काम करना है, क्या स्टेप्स करने हैं फॉलो, वो नहीं देते, सिर्फ उसकी डिस्क्रिप्शन देते हैं, बस लिख कर बोल कर पढ़ा कर बता देते हैं। तो डिस्क्रिप्टिव रिसर्च में रिसर्च हाइपोथेसिस के बहुत कम चांसेस होते हैं इंक्लूड करने के। और वहीं हिस्टोरिकल रिसर्च की बात करें, उधर तो हाइपोथेसिस को फॉर्मुलेट यानी कि उसको बनाया ही नहीं जाता है बिल्कुल भी। नेक्स्ट क्वेश्चन जून 2009 में पूछा गया था। एंड जो बाकी के क्वेश्चंस हैं जिसमें मैं ईयर नहीं बता रही हूँ, ये वो क्वेश्चन है जो कि बार-बार एग्जाम में, अभी तक भी एग्जाम में एज इट इज आते हैं। ठीक है, The basis on which the assumptions are formulated is, किस आधार पर हम धारणाएं बनाते हैं, किस आधार पर धारणाओं को तैयार किया जाता है, तो ये तैयार किया जाता है जिस भी कंट्री में आप रिसर्च कर रहे हो उसका क्या सांस्कृतिक बैकग्राउंड है, सांस्कृतिक पृष्ठभूमि क्या है। अब जैसे इंडिया में आप कोई रिसर्च कर रहे हो, कैसे आप रिसर्च को फॉर्मुलेट करोगे, ये पूरी तरह से निर्भर करेगा कि आपकी सांस्कृतिक भूमि आपकी क्या कहती है आपको। ओके, इसके बाद यूनिवर्सिटीज जहां से आप पढ़ रहे हो, आपकी कास्ट, आप जिस एरिया में हो, जो आपका रिसर्च टॉपिक है, वो सब चीज़ों पर भी ये डिपेंड करता है। सो करेक्ट आंसर है all of the above. Next is a null hypothesis is, null hypothesis क्या होता है? So when there is no difference between the variables. Null hypothesis बोलते हैं ना कि हमेशा दो चीजें बराबर होती हैं। नल हाइपोथेसिस के अकॉर्डिंग ए हमेशा बी के बराबर है। नल, नल का मतलब होता है खाली, देखो शून्य, शून्य का मतलब है जीरो, मतलब ये बोलते हैं कि कोई डिफरेंस ही नहीं है, हर चीज हमेशा समान है। ए बी के बराबर है, ये बोलता है पांच तीन के बराबर है, ठीक है। सो नल हाइपोथेसिस हमेशा यही बोलता है। एंड जहां पर जब भी हम नल हाइपोथेसिस को एक्सेप्ट करते हैं, नल हाइपोथेसिस को रिजेक्ट करते हैं, तो इसका मतलब है कि हम हमेशा ऑल्टरनेटिव हाइपोथेसिस को एक्सेप्ट कर ही रहे होंगे। तो ये हाइपोथेसिस में नल और ऑल्टरनेटिव बहुत इंपॉर्टेंट है, इनको भी हम डिटेल में ऑलरेडी पढ़ भी चुके हैं। एंड आपको अगर वो वीडियो अभी तक नहीं मिल रही, मुझे बस कमेंट करके बता दीजिए कि वीडियो नहीं मिल रही है, मैं लिंक आपके साथ शेयर कर दूंगी। इसके साथ एक होमवर्क क्वेश्चन है जो कि इन सभी क्वेश्चंस के बेस पर है, इसका आंसर मुझे आपने कमेंट करके बताना है। एंड अगर आपका आंसर सही है या गलत है, या आपको थोड़ी सी इसमें डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन चाहिए, तो वो मैं आपके कमेंट में ही आपको रिप्लाई करके बता दूंगी। ओके, ये सेशन आपको बहुत पसंद आया है, अगर चाहते हो कि मैं इसको कंटिन्यू करूं तो कमेंट करके आपने मुझे ज़रूर बताना है। So thank you so much and I wish you all the very best.